एंड हाल ही में हमने देखा कि आपने रणवीर के लिए एक बहुत ही प्यारा पोस्ट लिखा और काफ़ी उनको एज अ पर्सन भी आप देखते हैं, लेकिन अब उनमें आप एक व्यक्ति के तौर पर क्या चेंज देखते हैं? और आपको खैर आपको तो सारे स्टार्स ही बहुत पसंद करते हैं, लेकिन उनके बारे में आप ख़ास तौर पे क्या कहना चाहें?
Ranveer Singh मेरे लिए अगर मोहब्बत की कोई Definition है तो वो Ranveer Singh है।
वाह,
वो प्यार की इमारत है। वो इत, इतना इतना प्यार वो देते हैं, इतने प्यार के साथ वो आगे बढ़ते हैं, हर रिश्ते को इतने प्यार से वो निभाते हैं, इतने सेंसिटिव हैं हर बात को लेकर।
कितनी खूबसूरत बात कही आपने।
तो मुझे ऐसे ही एक दिन मैंने उनका एक पोस्ट देखा, उन्होंने आलिया की पिक्चर रिलीज़ हुई थी डार्लिंग्स, तो डार्लिंग्स के बारे में उन्होंने लिखा, किसी ने पूछा नहीं होगा, उसकी जेन्युइनली उनकी फीलिंग्स थी कि उनको लिख लेना चाहिए। मुझे इतना अच्छा लगा वो जेस्चर, तो मैंने बोला कि कुछ महीनों से मुझे लग रहा है कि ये जो बंदा है वो सही बंदा है, बहुत अच्छा है, दिल का अच्छा है, और वाकई जो सक्सेस मिला है, मैं, मैं वाकई दिल से ये चाहता हूँ, आ, मैं दुआ करता हूँ कि वो बहुत बहुत आगे बढ़े, क्योंकि उनका दिल साफ है और वो जैसे मैंने कहा है कि वो मोहब्बत है, वो इंसान नहीं, वो मोहब्बत है।
रॉकी और रानी की प्रेम कहानी को लेकर के भी बहुत सारी क्यूरियोसिटी है, उत्सुकता है, थोड़ा सा इन ब्रीफ कुछ।
मैं बस बहुत खुश हूँ कि इस पिक्चर में ऑफकोर्स रणवीर और आलिया की केमिस्ट्री तो कमाल की है ही, वो हम सब ने गली बॉय में देख ली है। आ, लेकिन मुझे मौका मिला धर्म जी के साथ काम करने का, शबाना जी के साथ काम करने का, जया जी के साथ फिर से काम करने का। ये मौका मेरे लिए बहुत ही खूबसूरत है, क्योंकि इस फिल्म ये पारिवारिक प्रेम कहानी है। इस फिल्म में बहुत सारे गाने हैं, बहुत मज़ेदार है, लेकिन एक मैसेजिंग भी है परिवार के को लेके, प्यार और परिवार को लेकर, और जो रिलेशनशिप्स परिवार पे you know निर्भर है, उन उनको लेकर आ, एक फिल्म मैंने बनाने की कोशिश की है। और जैसे कि मैंने कहा, मेरे लिए सबसे बड़ी बात यह है कि मैंने इन सीनियर एक्टर्स के साथ काम किया और इतना कुछ सीखा है उनसे।
This is finally my last question, अब आपको क्या अचीव करना है?
बहुत कुछ अचीव करना है।
जैसे
मैंने कहा कि अपनी कंपनी को और ज़्यादा एक्सपैंड करना है, डिजिटल हमने ऑलरेडी शुरू किया, धर्मेटिक वो भी बढ़ाना है। मुझे अभी भी लगता है कि आ, मैंने कुछ किया ही नहीं।
एक ये एक सवाल मुझे पूछे बगैर नहीं रहा जा रहा है। आपका हमेशा जो ग्लैम अवतार है वो हमेशा एक चर्चा में रहा है, लेकिन इस बार कॉफी विद करण में बहुत ही आप बहुत ही डिफरेंट और एकदम धमाकेदार पूरे उसमें जलवा नजर आ रहा है आपका, कुछ रीजन?
अभी जो वो मिड लाइफ क्राइसिस है। <laughs> वही है कि अभी मेरे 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 जहन में जो बात चमक रही वो अभी कपड़ों तक आ चुकी है।